Ram Ram ji, good morning, नमस्ते। कैसे हो आप सब लोग? आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। आपका स्वागत है मेरे नए vlog में। और चाय बना दी है और आलू भी काट दिए हैं। अब उठाती हूँ गुड्डू को। और गुड्डू का आज लंच में दूंगी नमकीन चावल। और आज उसका स्पोर्ट्स डे है तो वो जाएगी, उसने पार्टिसिपेट भी कर रखा है। तो आज स्कूल नहीं जाएगी, सीधे स्टेडियम ही जाएंगे। और बैग भी नहीं लेके जाना, सिर्फ लंच बॉक्स और वाटर बॉटल ही उसको लेके जानी है। और मेरी आवाज़ देखिए आपको लग रही होगी भारी भारी हो रही है, क्योंकि जुकाम लग गया है और सिर में भी दर्द हो रहा है जुकाम की वजह से, और गले में भी दर्द हो रहा है। तो पूरी रात परेशान रही। कल ऐसी ठंड ठंड लगी क्योंकि बारिश भी पूरी लगातार कल हो ही रही थी, रुकी नहीं, और कल ठंड लग गई, गले में भी सर में भी दर्द हो रहा है। तब गुड्डू को उठाती हूँ और तैयार करती हूँ स्कूल के लिए। शर्मा जी भी जाएंगे तो उनको तो आधा घंटे बाद उठाऊंगी। तो गुड्डू को चाय देने के बाद फिर कपड़े प्रेस करूँगी और चावल छोंक दूँगी। चावल में तो ज़्यादा देर नहीं लगेगी, जल्दी बन जाएंगे। तो अब उठाती हूँ गुड्डू को और फिर करूँगी कपड़े प्रेस। और हम नहाएगी ये। और आज इसका स्पोर्ट्स डे है, किस चीज़ में पार्टिसिपेट कर रखा है?
Hundred metre race.
तो इसने रेस में पार्टिसिपेट कर रखा है, पर हम नहीं जाएंगे क्योंकि पूरा दिन ही लग जाता है। अब सुबह जाना पड़ेगा और तीन चार बज जाएंगे, तो मैं तो नहीं जाऊंगी। ठीक है, बट अपने अच्छे से एंजॉय करिए और अपने भागियो खूब, ठीक है ना?
ओके।
रेसिंग करियो खूब, दौड़ लगाइयो। फिर एक तुम किसी और को दोगे है ना पार्स का पार्सल करो तो।
नहीं, वो तो रिले रेस होती है।
अच्छा, ये खुद अपने आप ही करनी है,
हाँ, अपना भागना है इसमें तो।
ठीक है। तो जीत के आई हो, ठीक है।
बस मेरा सिलेक्शन भी हो गया।
तो मैं चावल बना देती हूँ, छोंक देती हूँ और ये नहाती है। तो गुड्डू करिए अब नाश्ता। और आज इसकी रेस है तो इसको बेस्ट ऑफ लक बोलते हैं। और पापा से भी मिल रही है क्योंकि पापा कई दिन में आएंगे, तो पापा से भी मिल के जा रही है। और भाई अंशुमन आज छुट्टी कर रहा है, अंशुमन नहीं जा रहा आज। हाँ, और चाय बना दी है शर्मा जी भी। <laughs> मैं भी जा रहा हूँ गाइस। हाँ, हो जाता यार, टाइम है अभी तो। शर्मा जी भी जा रहे हैं तो उनकी पैकिंग करते हैं क्योंकि तीन चार दिन में आएंगे। तो अब कपड़े पैक करती हूँ।
मम्मा वैन आने वाली है।
बस गुड्डू की भी वैन आने वाली है और फिर करूँगी शर्मा जी की पैकिंग। अब बस चाय भी बन गई, देती हूँ, उठाती हूँ शर्मा जी को पैकिंग पे। और अंशुमन ने पैकिंग करवा दी थी, ये नहीं गया आज स्कूल, थोड़ी इसकी तबीयत ढीली थी तो नहीं गया स्कूल। और चार पाँच दिन में आएंगे शर्मा जी, तो इसने सामान रखवा दिया था गाड़ी में पापा के। तो अब झाड़ू लगाऊंगी क्योंकि आधा घंटा हो गया शर्मा जी को गए। कहते हैं भाई घर से कोई जाए तो हाँ तो आज झाड़ू नहीं लगानी चाहिए, अशुभ होता है। तो आधा घंटा हो गया उनको गए हुए। इतने मैंने घर समेट लिया और अब झाड़ू लगाती हूँ और फिर नहा धोकर पूजा करेंगे। मम्मी भी चाय की बोल रही है तो मम्मी को भी चाय पिलाते हैं। और आज कह रहा था मम्मी पढ़ाई भी नहीं होगी इतनी।
शर्मा जी रात को भी लेट ही आए थे, तो अब शादी शादी में तो बिजी ही रहेंगे भाई वो, क्यों बुकिंग ले रखी है गाड़ियों की, पहले ही एडवांस बुकिंग कर रखी थी शादियाँ। एक तो अब बस शादियाँ थोड़े दिन ही हैं, अब फिर ख़त्म हो जाएंगी। आठ या नौ तारीख से मेरे ख्याल में लास्ट शादी है, उसके बाद शादियाँ ख़त्म है, फिर वो मल का महीना लग जाएगा। तो बस अब ये आठ दस दिन और है, बस थोड़ा इसमें बिजी रहेंगे। तो रात को भी लेट आए थे और सुबह अब जल्दी चले गए, तो नींद भी पूरी नहीं होगी। और अब तो आठ दस दिन ऐसी ही नींद होएगी पूरी, क्योंकि बुकिंग इतनी पहले ही इतनी एडवांस ले रखी थी, लिमिट की शादियां हैं और भाई एडवांस ले रखी थी बुकिंग, तो अब बुकिंग तो करनी है ही। तो अब गए हैं, चार पाँच दिन में आएंगे। तो नहा लिए हैं जी और पूजा कर ली है। और अंशु और मैं अब खाते हैं खाना। तो चावल छोके थोड़े से गर्म सुबह बनाए थे, तो अब ये टमाटर प्याज डाल के थोड़े से बस गर्म कर लिए और छोके हैं। और मूवी देख रहे हैं उत्तर कुमार की। कौन सी अंशुमन?
ये वो है।
उत्तर कुमार की मूवी देख रहे हैं मोर। और अब खाते हैं खाना और फिल्म एंजॉय करते देखते हैं। और मम्मी बन मम्मी के लिए बना रही हूँ परांठे, तो थोड़ी देर में बनाऊंगी। आलू कह रही है आलू के परांठे खाने की मन में है, तो मम्मी के लिए आलू के परांठे थोड़ी देर में बनाऊंगी। मेरे को भूख लग रही है, खाती हूँ खाना। और ये देखिए मैं कर रही हूँ ड्रायर से पैर गरम, ठंड लग रही है भाई, सुबह से लगे हुए काम में, पानी में, ठंडे पानी में काम करा और जो कुछ जुकाम लग रहा था तो बुरा हाल हो रहा है और पैर गर्म ही नहीं हो रहे, ठंड लग रही थी। तो मैंने ड्रायर ले लिया और ड्रायर से पैर गर्म कर रही हूँ। थोड़ा पैर गर्म करती हूँ और थोड़ी देर लेटूंगी। बस काम तो सारा कर लिया, अब खाना खाए और बर्तन साफ करने वो थोड़ी देर में साफ करूँगी। पैर ठंडे हो गए थे और जुकाम से सर में दर्द इतना हो रहा है कि बस अब गोली लेके थोड़ी देर लेटूंगी। और अंशुमन मोबाइल में गेम खेल रहा है। मम्मी मम्मी फिल्म देख रही है मोर। मम्मी को उत्तर कुमार की फिल्म बहुत अच्छी लगती है, तो मम्मी अपने बैठ के फिल्म देखेगी। मैं थोड़ी देर ड्रायर से पैर गर्म करके थोड़ी देर लेटूंगी। देखिए गुड्डू आ गई स्कूल से, नानी चाय पी रही है और ये बता रही है अब नानी को कि नानी मैं रेस में सेकंड आई हूँ। अब बता भाई क्या क्या हुआ तेरे स्कूल में?
अरे वो मैं गई वहां पे तो रेस थी ना, वो कैंसिल हो गई थी, फिर दोबारा हुई, फिर दोबारा हुई, फिर उसमें ना मैं अपना चीज़ लगा के भागी, तब मेरी सेकंड पोजीशन आई।
अच्छा सेकंड आई, फर्स्ट नहीं आई। गुड्डू सेकंड पोजीशन का ठेका ही ले रखा है ना,
मम्मी तो क्या करूँ, उधर बहुत सारी पतली लड़की थी।
पेपर में सेकंड, हर चीज पतली पतली लड़कियां थी। <laughs>
अब उसके लिए मेरे को पता है वो हमेशा ना आ, क्या बोलते हैं, रेस में पार्टिसिपेट करती है, और मेरे को पता था वो फर्स्ट ही आएंगी।
वो पतली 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 थी हैं, वो फर्स्ट आ गई। अब गुड्डू भी पतली हो गया ना गुड्डू।
गुड्डू ने दौड़ लगाया।
अब मम्मी ने चाय पी ली है, मैं इनो पीती हूँ क्योंकि मेरे पेट में भी जलन हो रही है। मैंने इनो मंगाई है तो इनो पी रही हूँ मैं।
सुबह से परेशानी हो रही हूँ मुझे, सबसे खाना खाया उसके बाद में ही पेट में दर्द हो रहा है, तो थोड़ी सी इनो पीती हूँ। ये देखिए चाय बना दी है गुड्डू के लिए, कह रही थी मम्मी ठंड लग रही है और ग्राउंड में सारे दिन बैठे रहे तो ठंड लगी, और अब इसके लिए आते ही मैंने गरम गरम चाय बना दी है। और अंशु भी चाय के साथ बिस्किट खा रहा है, बर्फी खा रहा है और मूवी देख रहे हैं दोनों बहन भाई, जस्ट एंड मैजिक, कभी हैरी पॉटर कभी जस्ट एंड मैजिक। अब थोड़ी देर पहले कौन सी देख कौन सी लगा रखी थी, angry bird, angry bird two.
Angry birds two two.
अच्छा पता नहीं कौन कौन सी मूवी देखते रहते हैं बहन भाई ये। अंशु की तबीयत भी ख़राब थी, मैंने कहा भी बेटा सो जा, पर ये सोया ही नहीं और बस बैठा ही रहा। मैं तो लेट गई थी थोड़ी देर, और अब कह रहा था उठ के मम्मी अब गुड्डू भी आ गई तो चाय पिला दो। उधर से मम्मी कह रही है कि चाय बना दे बेटा, तो अब इनके लिए चाय बनाई है, उठी हूँ। और अब पानी आ गया है क्योंकि साढ़े तीन बज गए हैं, तो पानी का हमारे का यही टाइम है, पानी आ गया है, वाल सीधा करते हैं। सप्लाई का पानी हमारे तीन साढ़े तीन बजे ही आता है, तो वाल सीधा कराए और ऊपर कर दिया। दोनों दोनों वाल खुले पड़े थे, हाँ उधर वाला बाहर वाला भी ये भी, दोनों बाल खुले हुए थे। और अब मैं वो जो ऊपर टंकी में पानी चढ़ता वो बाल सीधा करके आई हूँ। और मैं चाय नहीं पीऊँगी क्योंकि मेरा मन नहीं है, मैंने तो इनो पी है और अभी चाय नहीं पीऊँगी। देखूँगी अगर पेट में थोड़ा बहुत आराम मिला, क्योंकि जलन सी पहले ही हो रही है पेट में। इन इन तीनों के लिए ही चाय बनाई है, अगर थोड़ा बहुत आराम मिलेगा पेट में तो थोड़ी देर बाद देखूँगी चाय पीऊँगी। अभी तो मेरा मन है नहीं चाय पीने का। और शाम के लिए देखते हैं सब्जी क्या बनाए। अब आ गई हूँ छत पे, कपड़े उतारूँगी, थोड़ा सा घूम भी लेती हूँ, कपड़े भी उतारूँ उतारूँगी क्योंकि सुबह डाल के गई थी। बारिश तो आज भी आ ही रही थी, फुहार सी आ रही थी, आज भी रुकी नहीं रही थी, फिर भी मैं डाल गई क्योंकि टब में भी रखती तो भी कपड़ों में बदबू तो हो ही जाती। फिर मैंने सोचा कि क्यों ना सुखा ही दूँ। कल तो जैसे ही सुखा के डाल के गई थी वैसे ही बारिश शुरू हो गई थी तेज़, तो मैंने हाथों हाथ कहाँ उतार के टब में और रख दिए थे अंदर। तो अब आज तो मैंने डाल ही दिए। कल तो बारिश ही नहीं रुकी, सारे दिन बारिश होती रही और बारिश के कारण ठंड भी लग गई, गला भी बैठ गया, जुकाम लगा हुआ है। और देखिए आपको कीर्तन की आवाज़ आ रही होएगी क्योंकि गली में पीछे, घर के पीछे ही गली में मंदिर है, तो वहाँ से कीर्तन हो रहे हैं वहाँ पे, तो कीर्तन की आवाज़ आ रही है, आपको सुन रहे होगे भजन भी, <laughs> ढोलक की आवाज़ आ रही है। और अब कपड़े उतारने आई हूँ, थोड़ा सा घूम भी लूँगी क्योंकि पेट में भी दर्द हो रहा था, और कपड़े भी उतार लूँगी। कपड़े सूख ही गए आज तो, फिर भी बारिश आ रही थी फुहार सी फुहार सी, और फिर भी कपड़े सूख ही गए। बीच बीच में रुक भी रही थी। और अब शाम को जैसे थोड़ी सी हवा चली और थोड़ी देर मौसम खुला भी था, तो शाम की जब, क्योंकि सुबह तो बारिश आ ही रही थी, शाम को जो थोड़ा सा खुला और हवा चली है तब कपड़े सूखे हैं। तो अब इनको नीचे लेके जाऊंगी, सूख ही गए, कल धोए थे और आज सूखे हैं कपड़े, कल तो पूरे दिन रखे ही रखे। और अंशुमन तो शादी में जाएगा, कन्यादान डलवाना है, कार्ड आया हुआ है, तो अंशुमन तो शादी में जाएगा, वो तो वहीं खाना खा के आएगा। और अपनी मम्मी की और गुड्डू के लिए खाना बनाना है, तो, तो पूछती हूँ क्या खाएगी गुड्डू।
मम्मी के लिए भी कुछ हल्का फुल्का दलिया ही बना दूँगी और गुड्डू से पूछूँगी क्या खाएगी, क्योंकि अब तो बस वो बिस चाय बिस्किट खा के सो गई है। ठंड लग रही थी उसको, आई थी स्कूल से जब कह रही थी मम्मी आसो बहुत ठंड लगी, तो बस आते ही चाय पी के थोड़ी देर नानी से बात करी उसने और चाय पी के सो गई। और जुकाम हो रहा है सिर में, जुकाम के कारण सिर में भी दर्द हो रहा है, बोला भी नहीं जा रहा ना गले से, और नाक में भी दर्द हो रहा है, ऐसी मिर्च सी लग रही है गले में भी और नाक में भी, और सांस लेने में भी <laughs> दिक्कत हो रही है। ऐसा हो रहा है बस आंख बंद करके लेटे रहो, सिर में दर्द हो रहा है जुकाम के कारण। और जुकाम कल लग गया, कल बारिश आ रही थी ना, और फिर वहाँ सिर विर धो के वहाँ गीत डालने चले गए, वहाँ भी बैठे रहे बाहर हवा में ठंडी में, उस कारण बस ठंड लग गई है। और बारिश ना तो कल रुकी और यहाँ तो आज भी दिन में फुहार आ ही रही थी। अब शाम को जाके थोड़ा सा मौसम खुला है, तो अब कपड़े उतारूंगी, उतार रही हूँ, बस थोड़ा सा घूम लेती हूँ, फिर कपड़े उतारूंगी, फिर पूजा का टाइम हो जाएगा, पूजा भी करेंगे। और अंशुमन गया अब हर्षित भैया के साथ घूमने, कह रहा मम्मी पूरा दिन हो गया, थोड़ा सा मैं भी घूम लेता हूँ, तो वो भी साइकिलिंग करने गए, वो घूमने गए। गुड्डू सो रही है, नानी भी लेट रही है, कह रही बेटा मेरे से ठंड में मेरे से तो उठने की हिम्मत ही नहीं हो रही, तो मम्मी भी लेटी हुई है। मैं तो कह रही थी आजा मम्मी धीरे धीरे छत पे घूम लेंगे, पर कह रही नहीं बेटा मेरी हिम्मत नहीं है, तू ही घूमा, मैं तो लेटी रहूँगी, ठंड ज़्यादा लग रही है मेरे को। तो मम्मी तो नहीं आई। और बस कपड़े उतार दी क्योंकि अब फिर से थोड़ी थोड़ी मेरे को लग रहा है कि फुहार सी शुरू हो गई है, पता नहीं मौसम तो खुलेगा या नहीं खुलेगा, दो दिन तो हो गए। तो अब उतारती हूँ कपड़े और थोड़ा सा घूम लेती हूँ। ये देखिए हमारा कड़ी पत्ते का पेड़ तो मेरे को लगता है सूख ही जाएगा, क्योंकि एक एक तो अब ठंड पड़ने लग गई, और जब से ये हमने खुले में ऐसे मिट्टी डाल के लगा रखा था, और जब से हमने बाल्टी में लगाया ना, ये सूखता ही चला गया, ना तो बढ़ रहा है ये और ना और फैल रहा है, बिल्कुल पीला पीला हो गया। क्योंकि पहले हमने जैसे वो गमला तुलसी का बना रखा है ना, हमने ऐसा ही बना के हमने ये लगाया था कड़ी पत्ता, तो तब तो ये खिल गया था और बड़ा भी हो गया था, अच्छा बहुत भारी हो गया था। और अब तो जैसे ये ऐसे निकाल के जब टाइलें लगवाई ना हमने, तो ये उसमें से निकाल के और ये बाल्टी में रख दिया था ताकि भाई टाइल सारे लग जाए, इसलिए ये बाल्टी में रख दिया था। जब से ये बाल्टी में लगाया है ना, तब से बस ये सूख ही गया और पीला पड़ रहा है। मेरे को तो लग रहा है ठंड में ये सूख ही जाएगा बिल्कुल, दूसरा इलाके लगाना पड़ेगा। तो सूखने पे पत्ते भी सारे पीले हो गए। और अब तुलसी के गमलों को भी अंदर रखेंगे, क्योंकि अब ठंड होने लग गई तो तुलसी माता भी सूख जाएगी। अब वो तो गमले में बाहर बना हुआ है गमला छत पे ही, तो वो तो अंदर जा नहीं सकता। और जो ये चार गमलों में है तुलसी माता, दो तो बाल्टी में लगा रखी है हमने और दो थैली में लगा रखी है। इनको मैं डेली अंदर रखूँगी, क्योंकि ये फिर ठंड में सूखेगी नहीं और हरी की भरी रहेगी। पिछले साल भी मैंने ऐसे ही किया था, दो गमले जो थे वो डेली उठा के मैं अंदर रख देती थी नीचे अंदर टावर में, तो बस वो इसलिए बच गई तुलसी माता। और जो बाहर थी वो खूब ढक ली थी मैंने, चादर से कंबल से खूब ढक ली थी, पर फिर भी ठंड इतनी थी कि ठंड के कारण तुलसी माता सूख गई थी। तो अब इनको अंदर रखूँगी, बस पूजा कर रही हूँ।
संध्या का टाइम हो गया, बस पूजा करती हूँ तुलसी में। और इनको तीनों चारों को यहाँ पे रखती हूँ अंदर, ताकि ठंडी हवा ना लगे और ये सूखे ना ठंड में। ये देखिए सवा छः हो गए हैं और सोई हुई है अभी। अभी किस टाइम उठेगी, और ना नानी उठने का नाम ले रही। अंशु भी साइकिल पे घूम आया अपने थोड़ी देर, और अब ये शादी में जाएगा कन्यादान डालने, तैयार होएगा तो ये कन्यादान डालने जाएगा। और बस ये तो वहीं पे खाना खा के आएगा, हम तीनों के लिए खाना बनाना है। कितने बजे की कही है उसने भाई ने जाने के साथ?
हम्म घर तो आधे घंटे पहले आ जाइयो, मैं तैयार हो जाऊंगा।
ठीक है। तो देखिए अभी तो पूजा में तो थोड़ा सा टाइम है, और कपड़े उतार लाई हूँ मैं ऊपर से। गुड्डू भी सो रही है, मम्मी भी सो रही है। चाय पीने के बाद दोनों नानी बेटी फिर सो गई। और अंशु बेचारा बैठा मोबाइल देख रहा है। ये जाएगा थोड़ी देर में शादी में। और मैं मलाई भी लो लेती हूँ, मलाई जमा रखी थी ये देखिए। और इतने मक्खन भी बना लेती हूँ, मलाई जमा रखी थी, दो दिन की मलाई हो रही थी इकट्ठी, तो अब मक्खन निकाल लेती हूँ। और जब ये शादी में चला जाएगा तो फिर गरम करके घी निकाल लूँगी, क्योंकि ये रहेगा तो यहाँ ये मक्खन नहीं गरम करने देता है, इसको स्मेल आती है और कहता है मम्मी मैं रहूँ तब मत करना ये काम। तो अभी ये चल जब शादी में चले जाएगा तो पहले का भी थोड़ा सा मक्खन रखा है और कुछ ये हो जाएगा, दोनों को इकट्ठा करके और गर्म कर लूँगी। और बस ये भी लूँगी, तो इसके बाद करूँगी पूजा। और आज देखती हूँ गुड्डू के लिए, वो मानेगी तो नहीं, क्योंकि ये तो शादी में जा रहा है तो वो होएगी गुस्सा। तो उसके लिए देखूँगी आलू के स्नैक्स बनाऊँगी थोड़े से, मैंने सीखे हैं तो अब इसको बना के देखती हूँ अच्छे बनेंगे या नहीं बनेंगे, और इसको अच्छे लगेंगे या नहीं लगेंगे। तो पूजा करने के बाद इसके लिए बनाऊँगी आलू के स्नैक्स। ये गुड्डू के लिए आलू के स्नैक्स। और वो उठी भी नहीं है अभी, अंशुमन गया शादी में, कन्यादान भी डाल डाल आएगा और वो खाना भी खा लेगा वहीं पे। और इसके लिए बना रही हूँ, इसको मैंने भेजा नहीं गुड्डू को, इसके लिए बना रही हूँ आलू के स्नैक्स। तो आलू छील लिए और इनको कर रही हूँ मैं कद्दूकस, और इनमें थोड़ा सा फिर अरारोट मिला के और फिर मैं इनको फ्राई कर दूंगी और चटनी के साथ खिलाऊंगी गुड्डू को। देखिए मैं दिखाती हूँ आपको अब कैसे बनाऊंगी। और ये देखिए घी भी हमारा गर्म हो गया है, निकल गया है घी भी। अब आ गई रसोई में, और आलू मैंने छः सात छोटे थे तो छः सात मैंने छील लिए थे और उनको मैंने कद्दूकस कर लिया था। और ये आलू मैंने धो दिए हैं, और धोकर इनमें मैं थोड़ा सा अरारोट मिलाऊंगी और थोड़ा सा बेसन और काली मिर्च, ये तीन चार चीज़ें मैं इसमें मिलाकर नमक और फिर बनाऊंगी आलू के स्नैक्स। और थोड़ा अरारोट ज़्यादा ही मिलेगा क्योंकि मेरे से ये अच्छे से निचड़े नहीं, निचोड़ रही थी पर इनमें थोड़ा पानी रह गया, तो ये ड्राई कर लूँगी बिल्कुल सूखे सूखे से। और फिर थोड़ा सा बेसन, ज़्यादा बेसन नहीं मिलाऊंगी, बस थोड़ा सा अरारोट और थोड़ा सा बेसन ही मैंने मिलाया, ज़्यादा चीज़ इसमें नहीं मिलाऊंगी।
थोड़ी काली मिर्च, नमक और मैंने खटाई मिलाई है इसमें, लाल मिर्च भी डाली है थोड़ी सी। और दो तीन टिक्की के लिए मैंने टिक्की बनाऊंगी। उबले हुए आलू रखे थे तो उसमें भी मैंने अरारोट डाल लिया है और तीन चार तो टिक्की बनी जाएंगी। तो आज ये आलू के स्नैक्स और टिक्की बनाकर गुड्डू को खिलाऊंगी। और इनको अच्छे से मैंने मिला लिया है और अब मसाला हमारा तैयार हो गया है। और अब मैं मिला लूँगी आलू को, जो उबले हुए आलू है इनमें अरारोट मिला लूँगी। तो सारा मसाला ये तैयार करके और फिर बनाऊँगी स्नैक्स। और गुड्डू भी उठ गई है तो मैंने उसको बता दिया कि बेटा भाई तो कन्यादान डालने जाएगा, तो कह रही है मेरे को भी जाना है। तो उसको मैंने मना कर दिया कि तू घर पे ही रह जा, मैं तेरे लिए स्नैक्स बना रही हूँ। और उनको अच्छे से मिला के इनकी मैं छोटी छोटी टिक्की बना लूँगी, एक बनो या दो बनो तो इनकी मैं टिक्की बना लूँगी। और अब ये मिलाते हैं, डाल देते हैं। तो देखिए स्नैक्स बन गए हैं, अच्छे से हो गए, करारे करारे लाल लाल बिल्कुल। निकालूंगी और अब और डाल देती हूँ। और ये ठंडे हो जाएंगे तब लड्डू गोपाल जी को चटनी के साथ भोग लगा देंगे और फिर खिलाएंगे गुड्डू को। तो देखिए स्नैक्स तो हमारे बन गए हैं और अब मैं टमाटर की चटनी बनाऊंगी। टमाटर और हरी मिर्च, हरा धनिया मिला नहीं, बाकी हरा धनिया अगर मिल जाता तो चटनी बहुत अच्छी मिलती, बन जाती और खाने में भी अच्छी लगती। तो हरा धनिया मिला ही नहीं है, दुकान पे भी भेजा था, दुकान पे भी नहीं मिला। और बस हरी मिर्च और मैं टमाटर डाल देती हूँ, इनकी चटनी बनाती हूँ और फिर खाएंगे चटनी और सॉस के साथ स्नैक्स। तो देखिए स्नैक्स हमारे तैयार है और लड्डू गोपाल जी को भी भोग लगा दिया है और चटनी और स्नैक्स खिलाते हैं गुड्डू को, पूछते हैं कैसे बने हैं। तो दे दे दिए गुड्डू को और टेस्ट करके बता भाई गुड्डू कैसे बने बाबू। और करारे करारे कैसी आवाज़ आ रही है ना, कर कर खा रही है तब भी मस्त बने हैं। अंशुमन के लिए भी थोड़े से रख दूंगी, कह रहा था शादी में गया खाने, यूँ कह रहा मेरे मेरे लिए बचा के रखी हो। <laughs> अंशुमन आ गया शादी में से, कन्यादान डाला है। और शर्मा जी तो अब दो तीन दिन बाद आएंगे। गुड्डू भी अपने फ़ोन देख रही है और मैं और मम्मी देख रहे हैं मूवी दादा लक्ष्मी चंद। तो हमने वहाँ तक देख लिए कि उसको दादा लक्ष्मी चंद को पारा पिला देते हैं और वो कुएं में लेटा रहता है। अब आगे उसको वही वो मुंह में से खून आ जाते हैं, तो आवाज़ वापस आ गई। वहाँ तक हमने देख ली है और मूवी बहुत अच्छी है भाई दादा लक्ष्मी चंद, आप भी देखना, बहुत अच्छी है। और दिखाया है भाई अच्छे बुरे दिन सब में आते हैं और इतने भी बुरे भी आते हैं कि घर में जब कोई मर भी जाता है तो भी देख लो अपना काम नहीं छोड़ा जाता। तो आप भी देख रहे हैं, ये मूवी बहुत अच्छी है। और मैं और मम्मी तो देख रहे हैं, मम्मी तो बस रोने को ही हो गई थी तब उनके छोटे भाई के मरने का जो सीन दिखाया था, तो मम्मी तो बस रोने ही लग गई थी, कहती थी हाँ बेटा सब में आते हैं बुरे दिन। तो बस इसी के साथ इस vlog का एंड करती हूँ। आशा करती हूँ आपको मेरा vlog अच्छा लगा होगा, और अगर अच्छा लगे तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना। जय श्री कृष्णा।